नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि क्या होती है Commercial Surrogacy। खैर पहले तो हम जानेंगे कि सरोगेसी क्या होती है, फिर उसके बाद Commercial Surrogacy के ऊपर आएंगे। एक परोपकार सरोगेसी भी होती है। इन तीन टाइप की सरोगेसी को हम देखेंगे। और एक इसके ऊपर एक मूवी भी आई हुई है, बहुत खूबसूरत एक मूवी है। खैर एक टीचर के बिहाफ से अगर मैं बात करूं तो मूवी के बारे में बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बढ़िया एक इशू भी उठाया गया सरोगेसी को लेकर ही। और यहाँ पर इसके पॉइंट ऑफ व्यू की हम भी बात करने वाले हैं, जो इसमें पॉइंट ऑफ व्यू रखा गया है इस मिमी मूवी के अंदर। तो पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी क्या हुआ है, Delhi High Court के अंदर एक याचिका, एक petition फाइल की गई, जिसमें कहा गया कि जो सिंगल पुरुष है और जो सिंगल महिला है, जिसको सरोगेसी के द्वारा बच्चा पैदा करने के लिए बहिष् मतलब कि उनको बच्चा पैदा करने का अधिकार नहीं है सरोगेसी के आ, सरोगेसी के थ्रू। साथ ही साथ जो एक Commercial Surrogacy है उसको क्रिमिनलाइज किया गया है, उसको decriminalise करें, मतलब कि उसको आप क्रिमिनलाइज मत करिए, उसे लीगल कर दीजिए। तो दो चीजें जो है, दो petition जो है वो दायर की गई हैं Delhi High Court के अंदर। अब बात कर लेते हैं ये याचिकाकर्ता कहना क्या चाहते हैं, जो पिटिशनर है वो क्या कहना चाह रहे हैं, उन्होंने किस चीज को चैलेंज किया। देखिए यहां पर आपको ध्यान रखना है कि दो एक्ट हैं हमारे देश के अंदर। एक है सहायक प्रजनन प्रौद्योगिक अधिनियम 2021, यानी कि इसको इंग्लिश में बोले Assisted Reproductive Technology Regulation Act 2021, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है A R T, A R T act बोला जाता है 2021। फिर एक एक्ट आता है हमारे सामने Surrogacy एक्ट 2021। अब इन्होंने इसके अंदर कुछ प्रावधान है जिसको लेकर चुनौती दी गई है Delhi High Court के अंदर। जो पिटिशनर है उन्होंने तर्क दिया है कि देखिए सरोगेसी के माध्यम से बच्चे के जन्म के बारे में एक व्यक्ति का व्यक्तिगत निर्णय, मतलब कि कोई महिला सरोगेसी के थ्रू किसी बच्चे को जन्म देना चाहती है, यानी प्रजनन स्वायत्तता का अधिकार संविधान के आर्टिकल 21 के तहत निजता के अधिकार का एक पहलू है। इसका मतलब हुआ कोई महिला अगर सरोगेसी के थ्रू एक आ, मतलब बच्चे को जन्म देना चाहती है तो वो उसका एक अधिकार है, उसका निजता, उसकी प्राइवेसी है, वो आर्टिकल 21 के तहत आता है, उसको वो मिलता है उसको। और इस प्रकार के सरोगेसी के माध्यम से जो बच्चे को जन्म देना या जन्म देने के निर्णय को मूल रूप से प्रभावित करने वाले मामले में हर नागरिक या व्यक्ति के अनुचित सरकारी हस्तक्षेप से मुक्त होने की निजता के अधिकार को छीना नहीं जा सकता। मतलब कि आर्टिकल 21 में अधिकार है निजता का, प्राइवेसी का, जिसके अंदर किसी महिला का ये अधिकार है कि वो बच्चे को जन्म देगी या नहीं देगी सरोगेसी के थ्रू, तो ये उसका अधिकार है। अब वहां पर गवर्नमेंट हस्तक्षेप करके उसके इस अधिकार को छीन नहीं सकते, ये याचिकाकर्ताओं ने कहा है, यानी जो पिटिशनर है उन्होंने ये बात बोली है Delhi High Court के अंदर। अब जान लेते हैं ये एक्ट क्या कहता है। जो ए आर टी है, जो सरोगेसी एक्ट है, एआरटी की भी बात करेंगे। सबसे पहले सरोगेसी एक्ट की बात करते हैं। सरोगेसी एक्ट क्या कहता है? देखिए, सरोगेसी एक्ट कहता है 2021, इसके अनुसार जो महिला 35 से लेकर 45 की एज के बीच में जो विधवा है या तलाकशुदा है या कानूनी रूप से विवाहित महिला या पुरुष, यानी कपल जो लीगली, जिनके पास एक डिफाइंड लीगली मैरिड कपल है, उनको सरोगेसी का लाभ उठा सकते हैं। देखिए कौन कौन उठा सकता है, आपको ध्यान रखना है। एक जो महिला जिसकी एज 35 से लेकर 45 तक जो विधवा हो सकती है, या फिर वो तलाकशुदा हो सकती है, या फिर एक कपल हो सकता है जिनके पास लीगली डॉक्यूमेंट हो कि भैया उन्होंने शादी की है, यहां पर ये सरोगेसी का मतलब कि लाभ उठा सकते हैं। और इसमें इसमें जो वाणिज्यिक सरोगेसी है, सरोगेसी यानी कि जो कमर्शियल सरोगेसी है, उसके ऊपर इलीगल है, वो प्रतिबंधित है। अगर जो ये करता हुआ पाया जाएगा उसको 10 साल की जेल और ऊपर से 10 लाख रुपए तक के जुर्माना का दंडनीय प्रावधान किया गया है। अब केवल और केवल सिर्फ और सिर्फ कानून केवल परोपकारी सरोगेसी को अनुमति देता है, यानी अल्ट्रुइस्टिक। अब यहां पर इसको आपको समझना होगा परोपकारी का क्या मतलब है। जहां कोई पैसे का आदान प्रदान नहीं होता, मतलब कोई अपनी इच्छा से किसी की हेल्प करना चाहता है, वो परोपकार यहां पर। साथ ही सरोगेट जो मां है वो अनुवांशिक रूप से बच्चे की तलाश करने वालों से संबंधित होनी चाहिए, यानी कि जेनेटिकली रिलेटेड होनी चाहिए जो बच्चा चाहते हैं उनसे, यानी कोई ना कोई उनसे संबंधित वहां पर होना चाहिए, उनके बीच में कोई संबंध होना चाहिए, यहां पर यह बात बोली गई है। तो अब चुनौतियां क्या आती हैं इस एक्ट से? देखिए, जो सरोगेट और जो बच्चे का शोषण, इस एक्ट से जो प्रॉब्लम आ रही है, देखिए कोई भी ये तर्क दे सकता है कि जो राज्य है, राज्य यहाँ पर स्टेट की बात नहीं हो रही है, मतलब जो हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, इनकी बात नहीं हो रही है, यहाँ पर पूरे देश की बात हो रही है। कहा जा रहा है कि जो देश है सरोगेसी के तहत गरीब महिलाओं और गरीब महिलाओं के शोषण को रोकने के साथ साथ जो बच्चे के जन्म लेने के अधिकार की रक्षा करनी चाहिए। हालांकि जो वर्तमान में जो एक्ट है इन दोनों चुनौतियों का निवारण करने में या फिर इनको टैकल करने में विफल हो रहा है, वो फेल हो रहा है। दूसरी बात ये बोली गई है इसके अंदर, पितृसत्तात्मक मानदंडों को ये मजबूत करता है, यानी जो पेट्राइकल जो सोसाइटी है उसको और ज्यादा ये मजबूत करता है। कैसे करता है? देखिए, यह अधिनियम जो एक्ट है हमारे समाज में जो पारंपरिक पितृसत्तात्मक मानदंडों को मजबूत करता है, जो महिलाओं को उनके कार्य का कोई आर्थिक मूल्य नहीं देता। यानी यहां पर यह बात बोली गई है कि कोई महिला अगर परोपकार करना चाहती है तभी वो बच्चे को जन्म देगी सरोगेसी के थ्रू, अगर कोई पैसा लेकर करे तो नहीं भाई, वो नहीं करने देंगे। तो एक कहा गया कि वो कोई काम कर रहा है तो उसको कोई पैसा नहीं दिया जा रहा, तो ये एक सबसे बड़ी बात बोली गई है। साथ ही संविधान के आर्टिकल 21 के तहत महिलाओं के प्रजनन के मौलिक अधिकार का सीधे इससे प्रभावित होते हैं, जो ये सरोगेसी एक्ट है 2021 इसके तहत। दूसरी बात बोली गई है इसमें, दूसरी क्या थर्ड बात जो है इसके अंदर, सरोगेट के वैध आय से वंचित करता है। जो अभी मैंने बात बोली थर्ड सेकंड के अंदर वही सेम है कि जो कॉमर्शियल जो Commercial Surrogacy है उस पर प्रतिबंध लगाने से जो सरोगेट की जो आय का जो वैध स्रोत है वो प्रतिबंधित हो जाता है, यानी आप उसको पैसा नहीं दे रहे, अब क्या दोगे, सिर्फ सिर्फ मेडिकल खर्चा, या फिर आप उसके थोड़ा बहुत और खर्चा उठा दिया, आप उसका बीमा तक नहीं करवा, बीमा तक का एक खर्चा होता है शायद इसके अंदर, अभी अभी उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन आप उसे सीधे पैसे नहीं दे सकते। अर्थात ऐसा करने से सरोगेट करने वाले जो इच्छुक महिलाएं होती हैं उनकी संख्या और ज्यादा लिमिटेड हो जाती है, सीमित हो जाती है। कुल मिलाकर यह कदम परोक्ष रूप से उन जो कपल है, जो बच्चे उनके नहीं हो रहे हैं, जो वंचित है बच्चों से, जो बच्चा पैदा करने के लिए इस विकल्प को चयन करते हैं, उनको वो दूर करते ही है, उनके पास विकल्प कम हो जाते हैं। अब यहां पर एक तरीके से जो यहां पर बोला गया था ना कि जो अल्ट्रुइस्टिक जो सरोगेसी है, परोपकारी सरोगेसी है, तो वहां पर परोपकारी यहां पर सरोगेसी है, यानी दोस्त या रिश्तेदार सरोगेट मां के रूप में न केवल इच्छुक माता पिता के लिए बल्कि जो सरोगेट बच्चे हैं उसके लिए कहीं ना कहीं भावनात्मक एक इमोशनल डिफिकल्टीज का कारण बनती हैं। फॉर एग्जाम्पल कि भैया आप एक महिला है यहाँ पर, वो किसी कपल को जानती है, अब यहाँ पर इन कपल ने इनसे अप्रोच की कि हमारे एक बच्चे, मतलब हमें बच्चे नहीं हो रहे हैं तो आप सरोगेट मदर बन जाइए। अभी आपको सरोगेसी का भी मतलब बताएंगे, तो यहाँ पर सरोगेसी की आप मतलब कि सरोगेसी के थ्रू बच्चा कर लीजिए। तो ये इनको जानती है, इनके साथ ये कनेक्टेड है, तो जब ये बच्चा होता है, ये प्रोग्रेस होता है, तो यहाँ पर ये जो महिला है उससे इमोशनली टच हो जाती है, तो ये बहुत ज्यादा एक प्रॉब्लम आती है। जो परोपकारी जो सरोगेसी भी है, सरोगेट मां चुनने में इच्छुक जोड़े के विकल्प को सीमित करती है, यानी बहुत कम ऐसे रिश्तेदार होते हैं, मतलब कि यहाँ पर तो मैंने आपको बड़ी आसानी से एग्जाम्पल दे दिया, लेकिन आपको मिलते कहां पर हैं, क्योंकि बहुत सीमित रिश्तेदार इस प्रक्रिया में शामिल होने के लिए तैयार होंगे। अब यहाँ पर एक कोई यहाँ पर थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, एक परोपकारी सरोगेसी में कोई थर्ड पक्ष यानी कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है ही नहीं। अगर थर्ड पर थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट होती है तो वह सुनिश्चित करती है कि सरोगेसी की जो प्रक्रिया के दौरान जो एक इच्छित कपल है, चिकित्सा और अन्य विविध खर्चों जो मिसलेनियस खर्चे हैं उनको उठाएगा, साथ ही साथ उनका समर्थन करेगा। कुल मिलाकर तीसरा पक्ष यानी जो थर्ड पार्टी है, इच्छित जोड़े व सरोगेट मां दोनों को जो जटिल प्रक्रियाओं के माध्यम से नेविगेट करने की में मदद करेगा, जो परोपकारी सरोगेसी के मामले में हो नहीं पाती है। अब यहां पर सरोगेसी क्या होती है इसको जान लो। देखिए सरोगेसी एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें एक महिला, जिसको सरोगेट कहा गया, किसी अन्य व्यक्ति या जोड़े की ओर से बच्चे को जन्म देने के लिए वो सहमत हो जाती है। एक सरोगेट जिसे कभी-कभी गर्भकालीन, जिसे जेस्टेशनल कैरियर भी कहा जाता है, एक महिला जो किसी अन्य व्यक्ति या जोड़े के लिए गर्भ धारण करती है, कंसीव करती है, उसे अपने कोख में रखती है और फिर उस बच्चे को वो जन्म देती है। परोपकारी सरोगेसी क्या होती है? इस गर्भावस्था में के दौरान चिकित्सा व्यय और बीमा, हाँ यहाँ पर बीमा कवरेज है, बीमा कवरेज और सिर्फ और सिर्फ मेडिकल खर्चा, ये दोनों ही उठाए जाते हैं। इसके अलावा जो सरोगेट माँ है उसको किसी भी प्रकार से कोई भी मुआवजा नहीं दिया जाएगा, उसको कोई पैसे नहीं दिए जाएंगे।
और जो Commercial Surrogacy होती है उसके अंदर क्या होता है, आप सारे खर्चे तो उठाए उठाएंगे, साथ ही साथ में आप जो माँ है उसको आप मुआवजा भी देंगे। तो ये जो है ये प्रतिबंधित है, आप ये नहीं कर सकते। लेकिन सरोगेसी जो Commercial Surrogacy है उसका मतलब ये होता है कि आप उसे मुआवजा दें, उसे आप नगद वस्तु कुछ भी आप उसे दे सकते हैं। अब इसके अलावा एक जो मैंने आपके सामने स्टार्टिंग में जो एक टेक्नोलॉजी के बारे में बात की थी, ART जो एक एक्ट है 2021, उस ये एक टेक्नोलॉजी है, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए सहायक प्रजनन तकनीक यानी असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, इसका यूज किया जाता है जो इनफर्टिलिटी, जो बांझपन होती है उसकी समस्या के समाधान के लिए। और इसमें जो बांझपन है उसके उपचार में जिसमें महिलाओं के अंडे और पुरुषों के शुक्राणु दोनों का प्रयोग किया जाता है। क्या होता है कि जो महिला के जो एग जो उनको बाहर निकाला जाता है, फिर उनको मैन के स्पर्म के साथ उनको क्या किया जाता है, मिक्स किया जाता है, एम्ब्रियोज तैयार किया जाते हैं। उस एम्ब्रियोज को तैयार करने के बाद वापस महिला की बॉडी में उसे आ, मतलब अंदर पुट कर दिया जाता है। अब इसमें महिला के शरीर के अंडे प्राप्त भ्रूण, ये मैंने शायद आपको यही बात बता दी है, दोबारा शरीर में डाल दिया जाता है। और In Vitro fertilization, जो आपने IVF टेक्नोलॉजी सुनी होगी, ART का सबसे सामान्य और प्रभावशाली प्रकार यही है। अब इसके बारे में बात करते हैं कि कानून प्रावधान, कानूनी प्रावधान। देखिए ART 2021 राष्ट्रीय सहायक तक प्रजनन तकनीकी और सरोगेसी बोर्ड की स्थापना करके सरोगेसी पर कानून के कार्यान्वयन के लिए एक प्रणाली प्रदान करता है। मतलब कि एक बोर्ड की स्थापना की गई है जिसका काम क्या होता है, वो ये देखेगा कि दुरुपयोग ना हो इस टेक्नोलॉजी का, और सहायक प्रजनन तकनीकी सेवाओं में सुरक्षित और नैतिक यानी एक मोरलिटी वहां पर अपनाई जाए। इन तमाम बातों को जो है वो ये बोर्ड काम करता है, देखने में हेल्प करता है कि कोई भी गलत तरीके से चीजें ना होनी ना हो रही हो। इसमें कमियां क्या है इस एक्ट के अंदर? देखिए कमियां यहाँ पर ये बोली गई है, इसमें जो अनमैरिड, जो अविवाहित है, जो विषम लैंगिक यानी कि आप हेटेरोसेक्सुअल कपल की बात करते हैं, उनको सबको बाहर रखा गया है। इस एक्ट के अंदर जो अविवाहित पुरुष हो गए, जो तलाकशुदा पुरुष हो गए, जो जो विडोड मैन होते हैं, जो मतलब कि जिनकी पत्नी जो डेथ हो जाती है, और जो लिव इन में रहने वाले हो गए, और जो हेटेरोसेक्सुअल कपल हो गए, जो ट्रांसजेंडर हो गए, ये मतलब कि जो समलैंगिक जोड़े हैं, जो चाहे विवाहित हो, जब वो लिव इन में रह रहे हो, उनको इस ART के तहत सेवाओं का लाभ उठाने के लिए प्रतिबंधित किया गया है। और यह बहिष्करण प्रासंगिक है क्योंकि सरोगेसी अधिनियम भी उपरोक्त व्यक्तियों के प्रजनन की एक विधि के रूप में सरोगेसी का सहारा लेने से बाहर करता है। अब इसके अलावा जो प्रजनन विकल्पों को कम कर दिया गया है, मतलब कि देखिए इस एक्ट में उन वैधानिक युगल का तक ही सीमित है जो मतलब कि बांझ है और एक वर्ष से असुरक्षित सहवास के बाद भी गर्भ धारण करने में वो असमर्थ है। तो इस प्रक्रिया मतलब कि जो ART है, ART इसके तहत जो है वो आ, मतलब कि सरोगेसी का लाभ उठा सकते हैं और बच्चे का मतलब वो उनको मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर बहुत लिमिटेड कर दिया जाता है इनको। अनियंत्रित कीमतें, देखिए सेवाओं की कीमतें विनियमित नहीं है, मतलब उनको रेगुलेट नहीं किया गया है। यह निश्चित रूप से सरल निर्देशों के साथ इसे ठीक किया जा सकता है।
अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, भारत में भले ही इतने सारे एक्ट आपके सामने मैंने पढ़े हैं, लेकिन बावजूद इसके कि ये एक्ट कहीं ना कहीं अभी भी फेल हो रहे हैं। जो सरोगेट मदर है उनको लाभ नहीं हो पा रहा है, जो बच्चा है उनसे लाभ नहीं हो पा रहा है। जैसे मैंने आपको मिमी मूवी के बारे में बताया, इसके अंदर बहुत बढ़िया एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा गया है, क्योंकि बाहर देश से हमारे पास आते हैं और यहाँ की महिलाओं को सरोगेट के लिए वो राजी कर लेते हैं और उनसे एक बच्चा जो है यहाँ पर वो लेके जाते हैं। जो इस मूवी में इसी कॉन्सेप्ट को दिखाया गया, उनमें बोला गया कि आप सरोगेसी के थ्रू बच्चा चाह रहे हो, हमारे देश के अंदर कितने या फिर पूरे दुनिया के अंदर कितने ज्यादा जो है वो अनाथ बच्चे हैं, आप उनको गोद क्यों नहीं ले लेते, उनको एक माँ बाप मिल जाएंगे। महिलाओं को यहाँ पर अब इसमें प्रॉब्लम ये दिखाई गई थी कि उस मूवी, इस मूवी के अंदर जो कपल थे, जिस महिला के पास वो सरोगेसी के थ्रू बच्चा लेने आए थे, वो कपल भाग जाते हैं उस माँ को अकेला छोड़ के, और बच्चा भी उस माँ के पास ही रह जाता है जो सरोगेसी के थ्रू माँ बनती है उसके पास ही रह। अब वो समाज के सामने जाती है, अब उस बच्चे को भी पालना है, अब समाज जिस दृष्टि से उसकी तरफ देखता है, तो यहाँ पर ये कपल तो भाग गया और ये एक्चुअल में चीजें उठाई गई हैं। अब ये बोला गया कि चूंकि भारत इन प्रथाओं का प्रमुख केंद्र में से एक है, तो जो ये एक्ट है निश्चित रूप से एक सही दिशा में कदम है। हालांकि हमें ये देखना चाहिए कि आज की डेट में जैसे टेक्नोलॉजी का इवॉल्वमेंट हो रहा है, एक मॉरलिटी की डिमांड बढ़ रही है, एक जो सामाजिक में परिवर्तन हो रहे हैं, इन तमाम बातों को भी इसके अंदर देखना चाहिए और कुछ प्रावधान, कुछ सॉल्यूशन हमें लाने चाहिए, ये बात बोली गई है। उम्मीद करता हूं कि ये आपको कंप्लीट वीडियो समझ में आ गई होगी कि सरोगेसी क्या है, Commercial surrogacy क्या है, एल्ट्रुइस्टिक यानी परोपकारी सरोगेसी क्या है और इससे क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है। जो कपल हैं वो आते हैं, महिलाओं को महिला के साथ सरोगेसी के थ्रू बात बनवा लेते हैं, लेकिन वो बाद में अगर कुछ भी कॉम्प्लिकेशन हो जाती है बच्चे के अंदर तो वो बच्चे को वहीं छोड़कर चले जाते हैं, जिससे काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। खैर, पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भैया शेयर कर सकते हो, और साथ ही साथ मतलब वीडियो को भी शेयर कर सकते हो और चैनल को भी शेयर कर सकते हो, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा मोटिवेशन हाई होता है। तो thank you for watching this video.